Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला और आप देख रहे हैं DigitalAdvice. समय हो चुका है, सात बज चुके हैं और क्लास स्टार्ट होने का क्या हो गया है, टाइम हो गया है, ठीक है। रोज शाम सात बजे ट्रिपल सी की क्लास होती है, ठीक है, जिसमें Computer बेसिक्स पूरा क्या किया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। उससे पहले एक चीज मैं बता दूं, दो क्लासेस हो चुकी हैं जिसमें हम लोग मेमोरी टॉपिक को क्या कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। तो जिन लोगों ने नहीं देखा है तो दोनों क्लास क्या कर सकते हैं, सेशन देख सकते हैं, जिससे उनको मेमोरी क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। और मेमोरी से एक से दो क्वेश्चन क्या होते हैं, आपके Exam में आते ही आते हैं, ठीक है। मेमोरी से एक से दो क्वेश्चन क्या हैं, आपके Exam में आते ही आते हैं, ठीक है। तो उसको देख लीजिएगा। और आज का जो सेशन है वो है Input Device. आज का जो सेशन है वो क्या है, Input Device. आज मतलब हम लोग किस चीज की बात करेंगे, Input Device की बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट किया जाए आज का सेशन। तो सबसे पहले समझेंगे Input Device होता क्या है, Input Device होता क्या है, ठीक है। तो पहले जरा समझने की कोशिश करते हैं। जो डिवाइसेस Computer के अंदर मतलब उसके दिमाग तक निर्देशों को पहुंचाएं वो क्या होंगी, Input डिवाइसेस। क्लियर है? सीधे शब्दों में बोलना चाहें तो वह डिवाइसेस जो Computer के मस्तिष्क तक मतलब सीपीयू तक निर्देशों को पहुंचाएं वो क्या हो जाएंगी, Input डिवाइसेस हो जाएंगी। क्लियर है? एग्जाम्पल लेना चाहें तो हम लोग अपनी बॉडी का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम लोगों की स्किन क्या है, Input Device है हम लोगों के लिए। ईयर क्या है हम लोगों के लिए, Input Device है, ठीक है। मैं बोल रहा हूं आप सुन पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपके ईयर्स वर्क कर रहे हैं, कान क्या कर रहे हैं भाई, ईयर्स काम कर रहे हैं, इसलिए आप मेरी आवाज को क्या कर पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, ठीक है। स्किन भी क्या है, हमारी इनपुट है, और इनपुट होने के बाद जाता कहाँ है, दिमाग तक जाता है, ठीक है। जैसा हमारी बॉडी में फंक्शन होता है वैसा ही Computer में फंक्शन होता है, ठीक है। तो जो Input डिवाइसेस होती हैं वो इनपुट देती हैं, और इनपुट कहां पर जाता है, Computer के दिमाग तक, और Computer के दिमाग को क्या कहते हैं, सीपीयू। क्लियर है? तो हम जो कुछ भी इनपुट देंगे वो कहां जाएगा, सीपीयू के पास, ठीक है। तो डिफिनेशन देख लेते हैं। Input डिवाइसेस वो डिवाइसेस हैं जो हमारे निर्देशों या आदेशों को Computer के मस्तिष्क सीपीयू तक पहुंचाती हैं, ठीक है। तो इसको नोट डाउन करना हो तो आप नोट डाउन भी कर लीजिएगा, ठीक है। इनपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस हैं जो हमारे निर्देशों या आदेशों को Computer के मस्तिष्क या सीपीयू तक पहुंचाती हैं, ठीक है। क्लियर है बात सभी को? तो जो Computer के अंदर, ठीक है, सीपीयू तक क्या करें, इंस्ट्रक्शंस को पहुंचाएँ, ठीक है, तो वो क्या कहलाएँगी, इनपुट डिवाइसेस कहलाएँगी, ठीक है। जरा मैं एक चीज आपको यहाँ पे ये दिखा दूँ कि Computer काम कैसे करता है, थोड़ा सा ये भी आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले Computer में होता क्या है, इनपुट। इनपुट के बाद क्या होता है, प्रोसेस, और प्रोसेस के बाद क्या होता है, आउटपुट। पहले क्या होता है, इनपुट, फिर होता है प्रोसेस, फिर आता है आउटपुट। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए हमने इनपुट किया टू प्लस टू, सीपीयू ने प्रोसेस किया, आंसर आया फोर, और हमें क्या हो गया, मॉनिटर पर दिख गया फोर। क्लियर है? जैसे हमारा दिमाग काम करता है ना, मैंने जैसे मैं बोलूं आपसे फाइव इंटू फाइव, तो आपके दिमाग तक गया और आपके दिमाग ने बोला आंसर ट्वेंटी फाइव और आपने तुरंत बोल दिया, ठीक है, तो आउटपुट आ गया। क्लियर है? तो Computer कैसे काम करता है, पहले इनपुट लेता है, फिर लिए गए इनपुट को क्या करता है, प्रोसेस करता है, और प्रोसेस कौन करता है, Computer का दिमाग उसको प्रोसेस करता है, मतलब सीपीयू, ठीक है। और प्रोसेस होने के बाद मॉनिटर पे हमें क्या दिख जाता है, आउटपुट दिख जाता है। क्लियर है? तो थ्री स्टेप में Computer काम करता है। कोई भी Computer हो, लैपटॉप हो, मोबाइल हो, टैबलेट हो, थ्री स्टेप्स में काम करते हैं, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। क्लियर है? इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। और ऐसे हम लोगों का दिमाग भी काम करता है, ठीक है। पहले इनपुट जाता है, फिर दिमाग प्रोसेस करता है और फिर हम उसको आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है? तो चलते हैं आगे, Input Device को बात करते हैं कितने टाइप की होती हैं। Next types of input device देखते हैं। तो बहुत टाइप की इनपुट डिवाइसेस हैं, keyboard, mouse, joystick, track ball, light pen, touch screen, digital camera, bar code reader, OMR, OCR, ठीक है। बहुत सारी क्या होती हैं, इनपुट डिवाइसेस होती हैं, ठीक है। कुछ तो होती है मेन डिवाइसेस, इनपुट डिवाइसेस होती है, मतलब वो होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। कुछ इनपुट, इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, परमानेंटली, मतलब जुड़ी ही रहनी चाहिए, अदरवाइज Computer हमारा फंक्शन नहीं कर पाएगा, ठीक है। और कुछ ऑप्शनल होती हैं जो जरूरत पड़ने पर हम जोड़ते हैं। क्लियर है? कुछ परमानेंटली क्या रहती हैं, अटैच रहती हैं, कनेक्ट रहती हैं Computer से, ठीक है। और कुछ को आवश्यकता पड़ने पर हम क्या करते हैं, अटैच करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, जितना ये सारे हैं ये एग्जाम्पल्स कह लीजिए या टाइप्स ऑफ इनपुट डिवाइसेस हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ इनपुट डिवाइसेस या आप एग्जाम्पल कह सकते हैं।
क्लियर है? Keyboard और Mouse हमेशा हम लोगों ने देखा होगा हर एक Computer में क्या होते हैं, जुड़े हुए मिलते हैं। चाहे किसी सेंटर जाएं, कैफे जाएं, ऑफिस जाएं, कहीं पे भी जाते हैं तो ये दो इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, हमेशा मिलती ही मिलती हैं, एक Keyboard और दूसरी Mouse। और इसके बाद जो है वो हम लोग आवश्यकता पड़ने पर जोड़ लेते हैं। जॉयस्टिक, जैसे गेम खेल रहा हूं तो जॉयस्टिक जोड़ लिया। मान लीजिए भाई ऑनलाइन या डिजिटल बोर्ड पे पढ़ाना है तो लाइट पेन यूज कर लिया, ठीक है। टच स्क्रीन भी हमारा इनपुट है भाई, मोबाइल पे टच करते हैं इनपुट हो जाता है। डिजिटल कैमरा भी क्या है, इनपुट है, ठीक है। बार कोड रीडर ये भी क्या है, इनपुट है। ओएमआर क्या है, ये भी एक प्रकार की Input Device है। ओसीआर क्या है, ये भी एक प्रकार की Input Device है। इसके अलावा एमआईसीआर भी होती है, वो भी क्या है, Input Device है, ठीक है। तो आज जो हम लोग बात करेंगे वो दो ही Input Device की बात करेंगे, ठीक है, Keyboard और Mouse। और जितनी रेस्ट रह जाएंगी, बची हुई रह जाएंगी, उनको कल सेकेंड पार्ट में क्या कर लेंगे, कवर कर लेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं Keyboard से। Keyboard क्या है, यह मुख्य Input Device होती है जिसकी सहायता से लिखा जा सकता है। साथ ही साथ इसका प्रयोग Computer को निर्देश देने के लिए करते हैं, ठीक है। यह एक मुख्य Input Device है, मतलब क्या है, मैक्सिमम कंप्यूटर्स में ये अटैच हुई हमें मिलती है, मतलब Keyboard पहले से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। और इसका दो काम है, एक तो लिखना, एक तो क्या करना, लिखना, और दूसरा काम Computer को निर्देश देना है, ठीक है। दो काम है Keyboard के, याद रखिएगा। पहला टाइप करना, और टाइप करना का मतलब चाहे इंग्लिश हो, हिंदी हो, उर्दू हो, फारसी हो, जापानी हो, चाइनीज हो, कोई भी लैंग्वेज हो, कोई भी भाषा हो, हम Keyboard का प्रयोग करके क्या कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं, ठीक है भाई। सभी को क्लियर है? तो Keyboard से दो काम होंगे, इनपुट होगा, इनपुट का मतलब टेक्स्ट हम लोग दे सकते हैं, लिख सकते हैं, और साथ ही साथ Computer को निर्देश भी दे सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं Computer Keyboard के, Computer नहीं, Keyboard के टाइप्स की, ठीक है भाई। Keyboard के टाइप, Keyboard के प्रकार, तो यहाँ दो प्रकार मैंने बताए हैं, पहला वायर्ड Keyboard और दूसरा वायरलेस Keyboard। पहला वायर्ड Keyboard और दूसरा वायरलेस Keyboard, ठीक है। वायर्ड Keyboard का मतलब क्या होगा भाई, Keyboard से Computer या लैपटॉप जिसमें भी जोड़ रहे होंगे तो वायर होगा, क्या होगा, वायर होगा। और वायरलेस Keyboard होगा तो फिर Keyboard से और जो Computer में जुड़ेगा तो उसके बीच में कोई वायर नहीं होगा, ठीक है। तो वायर्ड मतलब जिसमें वायर लगा हो Keyboard में, ठीक है, अटैच करते समय वो वायर वहां तक जाएगा Computer या लैपटॉप जिससे कनेक्ट कर रहे होंगे, और वायरलेस में ऐसा नहीं होगा, ठीक है, वहां पर वायर नहीं होगा। क्लियर है? तो यदि हम माध्यम के आधार पर बात करें तो Keyboard दो प्रकार के होंगे, वायर्ड और वायरलेस Keyboard, ठीक है। क्लियर है? टाइप्स ऑफ Keyboard, वायर्ड और वायरलेस, ठीक है। और किसके आधार पे, कनेक्शन, मीडियम के आधार पे, ठीक है। नेक्स्ट आगे बात कर लेते हैं। फिर देखो Keyboard दो प्रकार के होंगे, नॉर्मल Keyboard और मल्टीमीडिया Keyboard, नॉर्मल Keyboard और मल्टीमीडिया Keyboard, वो हमने जो देखे थे वो माध्यम के आधार पे देखे थे किस प्रकार Computer से जुड़ रहा है, किस प्रकार Computer से जुड़ रहा है। तो दो प्रकार हैं, वायर्ड Keyboard और वायरलेस Keyboard, ठीक है। वायर्ड Keyboard सस्ता मिलता है, ध्यान रखिएगा, मार्केट में जाएंगे डेढ़ दो सौ का मिल जाएगा, ठीक है। वायरलेस Keyboard लेंगे तो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है, ठीक है। वायरलेस Keyboard क्या पड़ता है, थोड़ा कॉस्टली पड़ता है, क्लियर है। फिर जब बात करेंगे टाइप्स ऑफ Keyboard की, तो फिर दो प्रकार के Keyboard होंगे, नॉर्मल Keyboard और मल्टीमीडिया Keyboard. नॉर्मल Keyboard और मल्टीमीडिया Keyboard. जो इस चित्र में मैंने Keyboard दिखाया है ये नॉर्मल Keyboard है, ये क्या है आपका नॉर्मल Keyboard है, ठीक है। मल्टीमीडिया Keyboard में होता क्या है जरा देखना, कुछ खास अंतर नहीं होता। ये जो फंक्शन कीज दिख रहे हैं इसके ऊपर ये ब्लैंक एरिया दिख रहा है ना, यहां पर कुछ कीज बढ़ जाती हैं, जैसे वॉल्यूम को घटाने बढ़ाने की की, वॉल्यूम को आप इंक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज भी कर सकते हैं, इसकी कीज भी वहां जोड़ देते हैं। नेक्स्ट और प्रीवियस सॉन्ग में जाने की कीज जोड़ देते हैं, म्यूट करने की कीज जोड़ देते हैं। तो मतलब मल्टीमीडिया Keyboard है तो जो हम लोग सॉन्ग मूवी प्ले करते हैं ना, तो कंट्रोलिंग हम Keyboard से ही कर सकते हैं, ठीक है। तो मल्टीमीडिया Keyboard में कीज क्या होती हैं, ज्यादा होती हैं, नॉर्मल Keyboard में कीज कम होती हैं। लगभग 108 की 108 कीज क्या होती हैं Keyboard पर होती हैं। फिक्स इसलिए नहीं बोला गया, क्यों? क्यों? क्योंकि फिक्स नहीं है। फॉर एग्जांपल, अच्छा मैं लैपटॉप के Keyboard की बात करूं तो लैपटॉप के Keyboard में नम कीपैड ये वाला नहीं होता है। नम कीपैड ये जो अलग राइट हैंड साइड पार्ट है जहां पर नंबर दिए हुए हैं, ये कुछ लैपटॉप्स में नम कीपैड नहीं होता है, तो हम फिक्स नहीं कर सकते। वहां पर लगभग बोल सकते हैं कि 108 की 108 कीज Keyboard में होती हैं, ठीक है। क्लियर है सभी को? अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, एक क्वेश्चन ये पूछा गया फंक्शन कीज कितनी होती हैं, फंक्शन कीज कितनी होती है, तो याद रखिएगा 12 फंक्शन कीज होती हैं। देखो ये F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12। तो यदि आपसे पूछी जाए भाई Keyboard पर कितनी फंक्शनल की होती हैं, तो 12 होती है। क्वेश्चन याद रखिएगा पूछा गया है। दूसरा क्वेश्चन, क्या Keyboard के द्वारा हम सॉन्ग को प्ले और स्टॉप कर सकते हैं? तो हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। यदि Keyboard हमारा मल्टीमीडिया वाला है तो हम सॉन्ग को प्ले भी कर सकते हैं, स्टॉप भी कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर है भाई? आगे चलते हैं, Keyboard में और देख लेते हैं भाई कीज के बारे में।
और यदि आपको डिटेल में की पढ़ना है तो आप कमेंट करके बताइएगा, तो मैं आपको हर एक कीज का यूज बता दूंगा। यदि आपको Keyboard के बारे में बिल्कुल डिटेल में पढ़ना है, हर एक की के बारे में, हर एक की के बारे में आपको पढ़ना है, तो आप कमेंट करके बताइएगा, यस सर हमें एक एक कीज के बारे में डिटेल में पढ़ना है। और यदि मुझे ऐसे 20 कमेंट आए कि हाँ पढ़ना है, तो मैं आपको डिटेल्ड में जाकर क्या करूंगा, हर एक की के बारे में पढ़ा दूंगा, ठीक है। हर एक की के बारे में क्या करेंगे, बात कर लेंगे। यदि मेरे पास ऐसे 20 कमेंट्स आए कि हाँ सर आप की के बारे में डिटेल में पढ़ा दीजिए, तो बिल्कुल मैं एक वीडियो और वहां पर आपको क्या करूंगा, लाइव सेशन में पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो types of keys, function keys की हम बात कर चुके हैं, F1 से F12, ठीक है। फिर अल्फा न्यूमेरिक कीज होती हैं, ए से जेड कैपिटल हो चाहे स्मॉल हो, 0 से 9, ठीक है। फिर नेविगेशन कीज होती हैं, एरो कीज एक साथ 4 होती हैं। देखो नेविगेशन कीज मैं आपको दिखाई दे रहा हूं, इन कीज को नेविगेशन कीज बोलती हैं, जो 4 का है भाई एक साथ ग्रुप में, ये 4 ग्रुप में है, इन्हीं को क्या बोलते हैं, नेविगेशन की। और क्यों नेविगेशन की बोलते हैं, क्योंकि इनकी मदद से हम डॉक्यूमेंट में ऊपर नीचे लेफ्ट और राइट जा सकते हैं, up and down, left and right क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, नेविगेशन कीज, ठीक है। इसके अलावा स्पेशल कीज होती हैं, ठीक है, कंट्रोल कीज होती हैं, बहुत टाइप की होती हैं, ठीक है। जैसे कैप्स लॉक का क्या काम है भाई, स्मॉल और कैपिटल लेटर में लिखने के लिए कैप्स लॉक का यूज कर लेते हैं, ठीक है। टैब, जब हमें ज्यादा स्पेस देनी हो दो शब्दों के बीच में तो टैब का यूज कर लेते हैं, और जब नॉर्मल स्पेस देना होता है तो स्पेस बार का यूज कर लेते हैं Keyboard पे, ठीक है। डिटेल में की पढ़नी हो तो कमेंट जरूर करिएगा। जैसे ही मेरे को 20 कमेंट्स मिल जाएंगे कि हाँ भाई 20 कमेंट्स हो गए हैं और क्या करना है, Keyboard की कीज पढ़ानी है, तो मैं एक लाइव सेशन आपका ले लूंगा, ठीक है भाई, कीज पर, Keyboard की कीज पर, क्लियर है। चलिए बात करते हैं Mouse की, ठीक है। तो Mouse में क्या होते हैं, Mouse में 2 या 3 बटन होते हैं जिनकी सहायता से Computer को निर्देश दिए जाता है, ठीक है। और Mouse को मूव कराने पर क्या होता है, पॉइंटर भी मूव करता है। ये देखो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं Mouse को मूव करा रहा हूं तो मेरा पॉइंटर भी क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। और Mouse कैसी डिवाइस है, पॉइंटिंग डिवाइस है, ये भी याद रखिए, पूछा गया है। Mouse कैसी डिवाइस है, पॉइंटिंग डिवाइस है, क्लियर है, पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। जितना Keyboard नेसेसरी है उतना ही क्या है, Mouse भी नेसेसरी है, मतलब आवश्यक है हम लोगों के लिए Computer चलाने के लिए, ठीक है। तो Mouse के जरा टाइप्स देख लेते हैं, कितने टाइप के Mouse होते हैं।
तो देखो यहाँ पर थ्री टाइप्स बताया गया है, मैकेनिकल Mouse, ऑप्टिकल Mouse और कॉर्डलेस Mouse, वायरलेस जिसे बोलते हैं, ठीक है। मैकेनिकल Mouse का मतलब है ये पहले आते थे, अब नहीं आते। वो Mouse जिनमें नीचे बॉल होती थी, क्या होती थी, Mouse के सरफेस पे एक बॉल होती थी, जो सरफेस पे क्या होते थे, जब हम चलाते थे वो सरफेस अंदर घूमती थी सरफेस पे, और वैसा ही हमारा क्या होता था, पॉइंटर मूव करता था, ठीक है। तो मैकेनिकल Mouse पहले यूज होते थे, अब नहीं। पहले मैकेनिकल Mouse यूज होते थे, अब यूज नहीं होते हैं, ठीक है। सेकेंड Mouse का इस प्रकार का होता है optical mouse. Second mouse optical mouse जो आजकल यूज हो रहे हैं, लाइट नीचे रहती है भाई। आजकल कौन से Mouse यूज हो रहे हैं, ऑप्टिकल Mouse, जिनमें क्या होती है, लाइट होती है, ठीक है। और कॉर्डलेस Mouse, ठीक है, मतलब जिसमें वायर ना हो, नॉर्मली क्या होगा, बिना वायर के Computer से जुड़ जाएगा। वैसे ही वायर्ड Mouse भी आता है, ठीक है, तार वाला। जो वायर्ड Mouse और वायर्स, वायर्ड Keyboard आते हैं सस्ते मिलते हैं, और वायरलेस Mouse और वायरलेस Keyboard क्या होता है, महँगा मिलता है, अप्रोक्सीमेटली डबल से ज्यादा का डिफरेंस रहता है, ठीक है। तो थ्री प्रकार के होंगे, तीन प्रकार के होंगे, ठीक है, मैकेनिकल, ऑप्टिकल और कॉर्डलेस। चलिए बात कर लेते हैं Mouse का काम क्या है भाई। तो देखो भाई, Mouse के कार्य क्लिक कर सकते हैं, मतलब Mouse की लेफ्ट बटन को एक बार प्रेस कर रहे हैं तो क्या कहलाता है, क्लिक। दो बार लेफ्ट बटन को जल्दी जल्दी प्रेस कर रहे हैं तो डबल क्लिक, राइट बटन को प्रेस कर रहे हैं तो राइट क्लिक, और Mouse की बटन को दबा के Mouse के पॉइंटर को इधर उधर मूव करा रहे हैं तो ड्रैगिंग कहलाता है। और Mouse के बीच में एक व्हील होता है जिसको क्या बोलते हैं, स्क्रॉल बार। यदि उसको ऊपर नीचे क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, स्क्रॉलिंग कहलाएगा। क्या कहलाएगा, स्क्रॉलिंग कहलाएगा, ठीक है। अब जरा दो तीन बात ध्यान से बोल रहा हूं, ध्यान से सुन लेना। क्लिक का यूज करते हैं सेलेक्ट करने के लिए, क्लिक का यूज सेलेक्ट और क्लोज करने के लिए करते हैं, याद रखिएगा। क्लिक का यूज सेलेक्ट और क्लोज करने के लिए करते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट होगा डबल क्लिक का यूज ओपन करने के लिए करते हैं। डबल क्लिक का यूज किसी भी चीज को, Computer में आपको सॉन्ग प्ले करना है, मूवी प्ले करना है, कुछ भी चलाना है, तो आप क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे तो वो चीज ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो डबल क्लिक का प्रयोग ओपन करने के लिए, सिंगल क्लिक का प्रयोग किस लिए, सेलेक्ट करने के लिए, क्लोज करने के लिए। राइट क्लिक का प्रयोग सब मेन्यू आ जाता है, राइट क्लिक प्रेस करेंगे तो सब मेन्यू आ जाएगा। देखिए जैसे मैंने यहीं पे भी राइट क्लिक कर दिया तो देखो एक मेन्यू आ गया ये, ठीक है। राइट क्लिक करने पर क्या आता है, देखो सब मेन्यू आ गया। और हर एक जगह का सब मेन्यू क्या होता है, अलग होता है, ठीक है। ड्रैगिंग मतलब Mouse की बटन को दबाए रखना, दबा के इधर उधर क्या करना, मूव करना, तो ड्रैगिंग कहलाएगा, ठीक है। और स्क्रॉलिंग से डॉक्यूमेंट या कहीं पे भी हम ऊपर नीचे जाते हैं।
जब हम व्हील को रोटेट करेंगे तो हम डॉक्यूमेंट में या इंटरनेट कहीं पे भी होंगे तो हम ऊपर नीचे क्या हो सकते हैं, मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था आज हम लोगों ने दो इनपुट डिवाइसेस पढ़ी। पहली पढ़ी Keyboard. Keyboard क्या है भाई, मेन है, और Mouse भी क्या है, मेन Input Device है, ठीक है। Keyboard के यूज की बात करेंगे तो दो यूज हम लोगों ने पढ़े, टेक्स्ट और निर्देश देंगे, ठीक है। साथ ही साथ फिर दो तीन चीजें और पढ़ी, कितने टाइप का होता है, तो वायर्ड और वायरलेस होता है, ठीक है। और दूसरा टाइप पढ़ा नॉर्मल और मल्टीमीडिया, क्लियर है। फिर Mouse की बात करेंगे तो Mouse क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस है, इनपुट के लिए यूज होती है। कितने टाइप के पढ़े, तीन टाइप के पढ़े, मैकेनिकल, ऑप्टिकल और कॉर्डलेस Mouse, ठीक है। तो ये था आज का सेशन, क्लियर है। हम लोगों ने दो इनपुट डिवाइसेस पढ़े। कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक क्या हो सके, पहुंच सके, ठीक है। क्लियर है। कंजूसी नहीं करिए भाई, कंजूसी नहीं करिए, आलसी मत बनिए, थोड़ा सा भाई मेहनत करिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक क्या करिए, शेयर करिए, क्लियर है। और आपको कहीं पे भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Number है, वहां पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। कभी भी क्लियर है, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट और व्हाट्सएप दोनों कर सकते हैं, ठीक है। शेयर करना मत भूलिएगा, शेयर करना है सभी को, ठीक है। शेयर करना है जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को क्या हो जाए, पहुंचे, ठीक है। और रोज शाम सात बजे, रोज शाम सात बजे देखना नहीं भूलना है, देखना नहीं भूलना है, रोज शाम सात बजे क्लास होगी, ठीक है। तो मिलेंगे कल नए सेशन में, जिसमें हम लोग जो बची हुई इनपुट डिवाइसेस हैं उसको डिस्कस करेंगे और कुछ क्वेश्चंस भी मैं बताऊंगा Input Device पर ही आधारित जो आपके Exam में पूछे गए हैं या पूछे जाते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली कोशिश रहेगी टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन को भी वहां पर क्या कर लें, टॉपिक भी खत्म कर लें और उसके बाद दस से पंद्रह क्वेश्चन भी क्या कर लें, डिस्कस कर लें जो Input Device से आपके Exam में पूछे गए हैं और जिन क्वेश्चंस की आने की संभावना है। तो ठीक है, मिलते हैं कल नए सेशन में। Good bye.